हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको प्रेगनेंसी हुई है तो अब आप डॉक्टर के पास जाते हो और डॉक्टर से ये पूछते हैं कि हमारी डिलीवरी की डेट क्या है। तो डॉक्टर कुछ कैलकुलेशन करते हैं, कुछ जोड़ तोड़ करते हैं और फिर आपको बताते हैं कि आपकी ये तारीख है, यानी कि आप इस तारीख तक आपकी प्रेगनेंसी चलेगी और आपकी एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी यानी कि EDD का तारीख वो आपको निकाल कर देते हैं। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आखिर डॉक्टर EDD को कैलकुलेट कैसे करते हैं। तो मैं Dr Sushila Saini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको बताने जा रही हूँ कि हम डॉक्टर्स EDD कैसे कैलकुलेट करते हैं। बड़ा सिंपल सा फंडा है। EDD का मतलब होता है estimated date of delivery. Estimated date of delivery का मीनिंग होता है कि आपकी एक्सपेक्टेड डिलीवरी कब तक हो सकती है। जनरली हम जो प्रेगनेंसी को काउंट करते हैं हम हफ्तों के अंदर काउंट करते हैं, यानी कि हमारे हिसाब से प्रेगनेंसी 40 हफ्तों की होती है। आप लोग जो काउंट करते हो वो महीनों में काउंट करते हो और आपके हिसाब से 9 महीने या 10 महीने की प्रेगनेंसी आप लोग काउंट करते हो। तो अब वो 9 महीने को अगर आप वीक्स में डिवाइड करोगे तो 9 चौक 36 होते हैं, यानी एक महीने के अंदर 4 हफ्ते होते हैं। तो अगर 9 महीने को 4 हफ्ते से काउंट करेंगे तो 36 वीक्स ही आते हैं। इसलिए हम लोग, क्योंकि जो प्रेगनेंसी का टेन्योर है वो 40 वीक्स होता है, तो अगर उसको महीनों में काउंट करते हैं तो 10 महीने हो जाते हैं, लेकिन आप लोग 9 महीना काउंट करते हो तो ये थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आता है। वो इसलिए आता है कि एक महीने के अंदर 30 दिन होते हैं या 31 दिन होते हैं, और हफ्ते के हिसाब से अगर काउंट करते हैं तो 28 दिन ही होते हैं, क्योंकि एक हफ्ते में 7 दिन होते हैं। तो यानी कि seven into four equals to twenty eight. तो 28 दिन के हिसाब से हमारे पास 3 दिन या 2 दिन हर महीने में एक्स्ट्रा बचते हैं। जब वो 3 और 2 को जोड़ते हैं 9 महीने तक जाकर, तो वो पूरे के पूरे 40 हफ्ते बन जाते हैं। अब 40 हफ्ते के हिसाब से जब हम आपकी एक्सपेक्टेड डेट ऑफ डिलीवरी निकालते हैं, तो जब आप हमें महीने की तारीख बताते हो, क्योंकि वो ही एक फिक्स पॉइंट होता है कि जो आपको पता होता है कि आपका महीना अगर पिछली बार 5 तारीख को आया था तो अगली बार आपको 5 तारीख को महीना नहीं आया, तो आप सोचते हैं कि आपको प्रेगनेंसी हो सकती है। जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं और आपको पता चलता है कि आपको प्रेगनेंसी हो गई है, लेकिन आपको ये नहीं पता चलता कि आपका बच्चा किस दिन लगा था, क्योंकि वो कोई भी नहीं जान सकता एग्जैक्टली, क्योंकि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा इंटरकोर्स की तारीख पता हो सकती है, वो भी हर किसी को नहीं पता होती है। और कई बार मल्टीपल टाइम इंटरकोर्स होता है तो उसमें ये भी नहीं पता चलता कि कौन से इंटरकोर्स के साथ बच्चा लगा है। तो हमें जो एक फिक्स पॉइंट पता होता है वो सिर्फ मेंस्ट्रुअल पीरियड की, यानी अपने महीने की तारीख पता होती है, जिसको कि हम लास्ट मेंस्ट्रुअल पीरियड बोलते हैं, यानी कि LMP बोलते हैं। LMP लिखी जाती है, उस LMP से ही EDD काउंट की जाती है और उस EDD को निकालने के लिए उस डेट के अंदर 40 हफ्ते जोड़े जाते हैं। अब 40 हफ्ते तो बैठ के ऐसे जोड़ते नहीं हैं, उसका सीधा सा हिसाब है कि उसमें 9 महीने और 7 दिन जोड़ देते हैं, 7 दिन एक्स्ट्रा जोड़ते हैं, और जिससे कि एक्स्ट्रा डेट ऑफ आपका एस्टिमेटेड डेट ऑफ डिलीवरी निकलता है। यानी कि सपोज कि अगर आपने बोला कि आपका पीरियड आया है 15 जनवरी 2023 को, तो और 15 फरवरी को आपको पता चला कि आपका पीरियड नहीं आया है, तो अब हम उसके डेट निकालने के लिए 15 जनवरी के अंदर 7 दिन और जोड़ देंगे, तो 15 और 7 हो गए 22।
और जनवरी के महीने में हम नौ महीने और जोड़ेंगे तो फ़र्स्ट जनवरी में अगर नौ महीने जोड़ते हैं तो अक्टूबर पे जाएगा, यानी कि जनवरी के बाद आएगा फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर। तो ये अक्टूबर में जाकर आपके नौ महीने पूरे हो जाएंगे। तो यानी कि आपका जो अगर पंद्रह जनवरी आपकी एलएमपी है तो EDD आपका आएगा बाईस अक्टूबर। तो ये वेरी सिंपल कैलकुलेशन है। अब दूसरा सवाल ये होता है कि जो डॉक्टर ने डेट लिख के दे दी है तो क्या ये फिक्स डेट है, डिलीवरी उसी दिन होगी? जी नहीं, बिल्कुल ऐसा नहीं होता। डिलीवरी कभी भी हो सकती है, पूरे नौ महीनों में कभी भी डिलीवरी होती है। कभी कभार टाइम से बहुत पहले होती है तो हम उसको प्रीमेच्योर डिलीवरी बोलते हैं। कई बार बहुत जल्दी हो जाती है तो उसको बहुत बहुत अर्ली या बीस हफ्ते से पहले हो गई तो अबॉर्शन में काउंट हो जाती है। Pre term delivery, premature delivery, बहुत सारे टर्म्स बनाए हुए हैं। लेकिन जो नॉर्मली डिलीवरी होती है वो लास्ट के तीन हफ्तों में होती है, यानी कि जब नौ महीने पूरे हो जाते हैं, नौ महीने का मतलब थर्टी सिक्स वीक्स कंप्लीट हो गए, तो उसके बाद में thirty seven, thirty eight, thirty nine कभी भी डिलीवरी हो सकती है। और अमूमन जो सिक्सटी सेवेंटी परसेंट डिलीवरीज होती हैं वो थर्टी एट वीक से लेके फोर्टी वीक के बीच में, यानी कि डिलीवरी की जो आपको तारीख दी है उससे पहले के पंद्रह दिनों में डिलीवरी होती है। तो ये एक एक्सपेक्टेड टाइम होता है कि भाई चलो इसके आसपास डिलीवरी होगी। और दूसरा एक ही कट ऑफ लिमिट है कि इस डेट के बाद में हमें प्रेगनेंसी आगे कैरी ऑन नहीं करनी है। यानी कि अगर आपको डॉक्टर ने आपको तारीख दी है कि आपको पंद्रह फरवरी को डिलीवरी की तारीख दी हुई है, अगर आपके पंद्रह फरवरी तक भी डिलीवरी नहीं होती तो डेफिनेटली आप उस प्रेगनेंसी को आगे कैरी ऑन नहीं कर सकते, फिर उस प्रेगनेंसी को टर्मिनेट किया जाता है। उसमें यदि आपके दर्द नहीं चल रहे हैं तो डेफिनेटली आपको लेबर पेन इंड्यूस किए जाते हैं, और यदि अगर आप लेबर पेन इंड्यूस नहीं कराना चाहते तो आपका सिजेरियन कर दिया जाता है, और आपको लगता है कि नहीं आप नॉर्मल डिलीवरी का ट्रायल लेना चाहते हो तो नॉर्मल डिलीवरी का ट्रायल दिया जाता है। तो that is a cut off point, उसके आगे प्रेगनेंसी कैरी ऑन नहीं की जाती है, उससे पहले पहले डिलीवरी के लिए वेट किया जाता है। लेकिन अगर आपको ये है कि दर्द नहीं आ रहे हैं, वो लेबर पेन्स का कोई स्टार्टिंग नहीं हो रहा है, तो उस डेट तक तो EDD तक तो वेट किया ही जा सकता है आराम से बिना किसी नुकसान के। लेकिन बच्चे की हफ्ते के हफ्ते मॉनिटरिंग की जाती है कि बच्चा सही है, घूम रहा है सही से, पानी कम नहीं हुआ है, बच्चे के मूवमेंट अच्छे हैं, बच्चे की धड़कन अच्छी चल रही है, तो ये सारी चीज़ें हम आराम से पूरा मॉनिटर करते हैं और सब सही रहता है तो हम EDD तक वेट करते हैं। और अगर EDD तक भी डिलीवरी नहीं होती तो डेफिनेटली हम प्रेगनेंसी को टर्मिनेट कर देते हैं। तो ये एक फिक्स पॉइंट है कि जहाँ से तक अपन प्रेगनेंसी को सेफली कैरी ऑन कर सकते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है और आपको अपना EDD पता होना चाहिए ताकि आप प्रेगनेंसी उसके आगे कैरी ऑन ना करें अगर आपको नॉर्मल लेबर पेन्स नहीं आ रहे हैं तो। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक नमस्कार।